इंडिया की लार्जेस्ट सोलर पैनल मैन्युफैक्चर करने वाली कंपनी Waaree Energies का IPO 21 अक्टूबर को ओपन होने वाला है। 21 से लेकर 23 अक्टूबर के बीच में ये IPO ओपन रहेगा। तो इस वीडियो के अंदर हम पूरा रिव्यू करेंगे इस IPO का और जानेंगे कि क्या इस IPO में अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो कैसे हैं आप सब लोग, उम्मीद करता हूं काफ़ी अच्छे होंगे। तो सबसे पहले इसका ग्रे मार्केट का प्रीमियम और Anchor List के बारे में जानेंगे, फिर इस कंपनी की डिटेल्स के बारे में जानेंगे, मतलब कंपनी क्या काम करती है, कौन से सेक्टर की कंपनी, फ्यूचर कैसा रहेगा। फिर इसके फाइनेंशियल्स और Fundamentals जानेंगे, मतलब कंपनी प्रॉफिट मेकिंग है या लॉस मेकिंग है, और अपने जो भी कंपेटिटर्स वगैरह हैं उनसे महंगी वैल्यूएशन है या सस्ती है। फिर इस IPO की डिटेल्स के बारे में जानेंगे। अंत में हम जानेंगे क्या इस IPO में अप्लाई करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, करे तो लिस्टिंग गेंस के हिसाब से या लॉन्ग टर्म के हिसाब से। सारी चीजें क्लियर करेंगे इस वीडियो के अंदर। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों Telegram WhatsApp चैनल को ज्वाइन कर लीजिए ताकि छोटा मोटा अपडेट, जानकारी वगैरह वहां पर आपको मिलती रहे। और फ्री में डीमेट अकाउंट खुलवाना है Angel One के साथ खुलवा सकते हैं, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। Instagram पर भी फॉलो करना मत भूलिएगा। तो Waaree Energies कंपनी दिसंबर 1990 मतलब 1990 के अंदर इनकॉर्पोरेट हुई थी। करीब करीब 34 साल मतलब 34 इयर्स हो गए हैं अपने ही सेक्टर के अंदर। वारी गुजरात की कंपनी है, ये लार्जेस्ट सोलर पैनल मैन्युफैक्चर करने वाली कंपनी है। इसको कह सकते हैं largest solar PV module manufacture करने वाली कंपनी। अगर इसकी अभी इंस्टॉल्ड कैपेसिटी देखें तो 12 गीगावाट की है, 12 गीगावाट। इसको आप 12000 मेगावाट भी बोल सकते हैं। और IPO के पैसे से एक और मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी लगाने वाली है 6 गीगावाट की, तो इसकी कैपेसिटी जो हो जाएगी लगभग 18 गीगावाट। और ये लार्जेस्ट क्यों है? क्योंकि सेकंड नंबर पर आता है अदानी, मतलब ये सोलर पैनल जो मैन्युफैक्चर करने के लिए सेकंड नंबर आता है अदानी। एक कंपनी है रीन्यू, ये दो सेकंड नंबर पर आती है। इनकी कैपेसिटी कितनी है? 4 गीगावाट की, इसकी है 12 गीगावाट। तो अभी भी देखा जाए, अभी जब इसकी नई मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी तो बाद में लगाएगी, अभी भी 3 गुना बड़ी कंपनी है, मतलब इंस्टॉल कैपेसिटी के अनुसार सेकंड नंबर वाली कंपनी से। बाद में जब ये अपनी और नई मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी लगा देगी तब चार साढ़े चार गुना जैसी कैपेसिटी हो जाएगी, मतलब जो अपना सेकंड नंबर के कंपेटिटर्स हैं उनसे। तो मतलब लीडिंग कंपनी है सोलर पैनल मैन्युफैक्चर करने के अंदर। और आपको पता ही है कि सोलर पैनल फ्यूचर है, ये आने वाले टाइम में सभी जो चीज़ें हैं, सारी चीज़ें जो बिजली बन रही है अभी कोयले से बनती है, कोयला जलाते हैं, बहुत सारी चीज़ों से बनती है। आने वाले टाइम में क्या होगा, ये जो रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस है, जैसे सोलर पैनल है, विंड एनर्जी है, हाइड्रो एनर्जी है, इनसे ही बिजली बनेगी, ताकि क्या है कि कार्बन एमिशन वगैरह जीरो हो। हर किसी का टारगेट यही है कार्बन एमिशन जीरो हो, वायु प्रदूषण कम हो। तो धीरे धीरे करके क्या है कि इसकी डिमांड बढ़ेगी। तो फ्यूचरिस्टिक सेक्टर है, फ्यूचर में इसकी डिमांड और ज़्यादा रहेगी। अब ये जो पूरा सोलर पैनल होता है, ये सोलर पैनल होता है, उसके अंदर छोटे-छोटे सोलर सेल्स लगे होते हैं। तो सोलर पैनल तो ये मैन्युफैक्चर करती है, सोलर सेल ये मैन्युफैक्चर नहीं करती है। सोलर सेल बाहर से इंपोर्ट करती है, चाइना वगैरह जैसी जो कंट्रीज है वहां से। ये थोड़ा सा नेगेटिव है, बट मैं आपको सारी चीज़ें क्लियर करके बता रहा हूँ। और देखिए दोस्तों, मैं सारी चीज़ें प्रीसाइज में आपको बता रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा क्योंकि इसमें टाइम भी लगता है, छोटी-छोटी जानकारी लेना और 7-8 मिनट के अंदर आपको सुना देना। अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट करके जरूर बताइएगा, इससे हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है।
तो सोलर सेल्स अभी इंपोर्ट करती है, बाद में ये मैन्युफैक्चर करेगी। और अभी एक इसकी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी लगने वाली है जिसके अंदर 5.4 गीगावाट मतलब उसकी इंस्टॉल कैपेसिटी जिसके अंदर ये सोलर जो सेल्स है वो मैन्युफैक्चर करने वाली है। वो उसका काम 2025 में चालू हो जाएगा, मतलब फैक्ट्री 2025 में चालू होगी। फिर एक और 2027-28 तक 6 गीगावाट की इंडिया के अंदर लगाने वाली एक और फैसिलिटी, फिर 3 गीगावाट की यूएसए के अंदर लगाने वाली है। ऐसे करके क्या कि सोलर सेल के अंदर भी और ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग बढ़ाने वाली है, मतलब बाहर से जो इंपोर्ट कर रही है डिपेंडेंसी घटाने वाली है। तो सोलर सेल भी खुद मैन्युफैक्चर करेगी तो इसका जो मार्जिन है और ज़्यादा बढ़ेगा, काफ़ी अच्छी बात है। मतलब ये जो टारगेट है इसने 2025 फिर 27 फिर 28 तक ऐसे ऐसे करके ये टारगेट अपना पूरा करेगी। एक्सपोर्ट से इसका रेवेन्यू आता है 73% का, मतलब बाहर के देशों में इसके सोलर पैनल खूब जाते हैं और 27% इंडिया से रेवेन्यू जनरेट होता है। काफ़ी अच्छी बात है, वैसे बढ़िया ही है। देखिए एक्सपोर्ट तो अब इंडिया को धीरे धीरे बढ़ाना ही है, इंडिया एक्सपोर्ट पर काफ़ी ज़्यादा फोकस कर रही है। और टॉप 10 जो कस्टमर्स है वहां से इसका रेवेन्यू जनरेट होता है 76% के आसपास का, टॉप 5 कस्टमर से 52% के आसपास का, और एक कस्टमर से 21% का रेवेन्यू जनरेट होता है। एक कस्टमर पर डिपेंडेंसी थोड़ी सी ज़्यादा है। और ये तीन टाइप के सोलर पैनल मैन्युफैक्चर करती है, मल्टी क्रिस्टलाइन, मोनोक्रिस्टलाइन और टॉपकॉन मॉड्यूल। उसके अलावा सोलर इन्वर्टर वगैरह भी मैन्युफैक्चर करती है। इसकी अभी टोटल 4 मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स है सूरत गुजरात के आसपास, ठीक है, गुजरात बेस्ड कंपनी है। फिर एक और मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी उड़ीसा के अंदर लगाने वाली है जो IPO के पैसे से, मतलब जो पैसे जुटाएगी उससे। तो मतलब इसका जो रेवेन्यू है और उसके अंदर हमें ग्रोथ देखने को मिलेगी, प्रॉफिट के अंदर ग्रोथ देखने को मिलेगी। तो सेक्टर बढ़िया है, फ्यूचरिस्टिक सेक्टर है और अपने सेक्टर के अंदर लीडिंग कंपनी है, मतलब पहले नंबर पर ये कंपनी आती है। तो और क्या चाहिए, ऐसी कंपनीज तो बहुत कम देखने को मिलती है। अब इसके फाइनेंशियल्स और फंडामेंटल्स भी देख लेते हैं। इसके फाइनेंशियल्स 2022 से 2024 तक दिए गए हैं। एसेट्स के अंदर साल दर साल ग्रोथ है। एसेट्स 2022 से 2024 तक 5 टाइम्स, मतलब 5 गुना बढ़े हैं, बहुत अच्छी बात है। रेवेन्यू उसका 2945 करोड़ से 11,600 करोड़ रुपए के आसपास हुआ है, तो लगभग 4 टाइम्स जैसी ग्रोथ है, 4 गुना जैसी ग्रोथ है रेवेन्यू के अंदर। प्रॉफिट 79 करोड़ से 1274 करोड़ रुपए के आसपास हुआ है। प्रॉफिट के अंदर 16 गुना, 16 टाइम्स ग्रोथ है। और जो पहले इसके प्रॉफिट मार्जिन से 2022 के अंदर लगभग 2.5% के आसपास, और अभी लगभग 11% के आसपास इसके प्रॉफिट मार्जिन हैं। बहुत अच्छी बात है, मतलब इसके प्रॉफिट मार्जिन भी बड़े हैं। इसकी नेट वर्थ बड़ी है, रिजर्व्स इसके हाथ में 2400 करोड़ रुपए से ऊपर के हैं, उधारी है सिर्फ 261 करोड़ रुपए की। अगर इसका एनुअल प्रॉफिट देखें या इसके हाथ में रिजर्व्स देखें, उस हिसाब से अपना डेट कभी भी पे कर सकती है आराम से। तो ऑलमोस्ट इसको आप डेट फ्री कंपनी मान सकते हैं। डेट टू इक्विटी रेशियो कितना है, 0.06। बाकी एफ वाई ट्वेंटी फोर के हिसाब से देखें तो इसकी R O E, R O C वगैरह बहुत ही बढ़िया है। आर ओ ई 30% है, आर ओ सी 26% है और नेटवर्थ 30% के आसपास है, बहुत बढ़िया है। फिर पीयर कंपैरिजन करें तो इसका रेवेन्यू 11,633 करोड़ रुपए के आसपास है। फेस वैल्यू है दस रुपये पर शेयर। उसका P price to earnings ratio है इकतीस के आसपास का। दूसरी कंपनी है वेबसॉल, उसका पी है नेगेटिव। और तीसरी कंपनी है प्रीमियर एनर्जीज, जो अभी लिस्ट हुई थी, आपको पता ही होगा, उसकी लिस्टिंग काफी धमाकेदार देखने को मिली थी। तो वेबसॉल का रेवेन्यू है सत्ताईस करोड़, सत्ताईस करोड़ सिर्फ, और प्रीमियर एनर्जीज का रेवेन्यू है इकतीस सौ इकहत्तर करोड़, तीन हजार एक सौ इकहत्तर करोड़ रुपए का। तो प्रीमियर एनर्जी से लगभग साढ़े तीन गुना बड़ी कंपनी है रेवेन्यू के मामले में, बहुत अच्छी बात है। प्रीमियर एनर्जीज का जो पी है एक सौ इक्यावन का। प्रीमियर एनर्जीज अभी काफी महंगी वैल्यूएशंस पर ट्रेड कर रहा है, Waaree Energies इकतीस के पी पर आ रहा है, तो काफी सही वैल्यूएशंस लेके आ रहे हैं। P wise price to book के हिसाब से भी देखें तो आठ पॉइंट चौरासी का प्राइस टू बुक है Waaree Energies का। प्रीमियर एनर्जीज का है चौहत्तर का, वेबसॉल का तो नेगेटिव है, तो उस हिसाब से भी देखा जाए तो सही वैल्यूएशंस है। अर्निंग्स पर शेयर है अड़तालीस का, प्रीमियर का है छह पॉइंट तिरानवे का, तो अर्निंग्स पर शेयर भी ज़्यादा है, ये भी अच्छी बात है। तो वैल्यूएशंस वाइज देखें तो बहुत ही सही वैल्यूएशंस लेके आए हैं, चाहे पी वाइज देखें चाहे प्राइस टू बुक के हिसाब से देखें। तो फाइनेंशियली फंडामेंटली वैल्यूएशंस वाइज बहुत ही स्ट्रांग नजर आ रही है। फिर इस IPO की डिटेल्स के बारे में जानते हैं। इक्कीस से लेकर तेईस अक्टूबर के बीच में ये IPO ओपन रहेगा। फेस वैल्यू है दस रुपये पर शेयर। चौदह सौ सत्ताईस रुपये से लेकर पंद्रह सौ तीन रुपये के बीच में इसका प्राइस बैंड रखा गया है। नौ शेयर्स का ये लॉट है। इश्यू साइज है चार हज़ार तीन सौ इक्कीस करोड़ रुपए का, जिसके अंदर फ्रेश इश्यू है छत्तीस सौ करोड़ रुपए के, जिसके अंदर छः गीगावाट की एक और मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी लगाने वाले हैं उड़ीसा के अंदर। इनगॉट वेफर, सोलर सेल्स और सोलर पैनल मैन्युफैक्चर करेगी। ओ एफ एस है सात सौ इक्कीस करोड़ रुपए के, जिसके अंदर प्रमोटर्स साढ़े सात परसेंट की हिस्सेदारी सेल करेंगे, तो बाद में प्रमोटर्स की हिस्सेदारी रह जाएगी चौंसठ पॉइंट तीस परसेंट, मतलब sixty four point three zero percent की। तो मतलब बढ़िया हिस्सेदारी है। रिटेल पोर्शन है पैंतीस परसेंट का और लिस्टिंग डेट है इसकी अट्ठाईस अक्टूबर को। तो ये है पूरी IPO की डिटेल्स। और दोस्तों मैंने आपको कहा ये जो इतनी जानकारी है छोटी छोटी, उसको जुटाने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो हमारी जानकारी अगर आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं, इससे हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है। अब दोस्तों सबसे मेन सवाल यह आता है कि क्या इस IPO में अप्लाई करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, और करें तो लिस्टिंग गेंस के हिसाब से या लॉन्ग टर्म के हिसाब से। उससे पहले आपके पास या आपके फैमिली मेंबर्स में किसी के पास डीमेट अकाउंट नहीं है, Angel One के साथ खुलवा सकते हैं, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। तो सबसे पहले लिस्टिंग गेंस के हिसाब से देखें तो हमारे जो चार पैरामीटर्स है, जैज पैरामीटर्स आप इनको कह सकते हैं। तो पहला पैरामीटर GMP, GMP अच्छी चल रही है। वैसे GMP को अंदाज़ा मान के चलें तो भी अभी डिमांड अच्छी है। फिर दूसरा वैल्यूएशंस, वैल्यूएशंस भी बिल्कुल रीजनेबल है, ज़्यादा महंगी कोई नहीं है। फिर तीसरा है Anchor List, Anchor List अभी आना बाकी है, मुझे लगता है अच्छी ही आएगी। फिर चौथा है सब्सक्रिप्शन, सब्सक्रिप्शन अभी ओपन होगा उसके बाद पता चल जाएगा, सब्सक्रिप्शन भी अच्छा मिलने की उम्मीद है। अभी दो पैरामीटर्स तो सही बैठ रहे हैं, बाकी दो पैरामीटर्स अभी आएंगे तो पता चल जाएंगे। बाकी ओवरऑल पर्सनली मैं तो अप्लाई करने ही वाला हूँ।
चाहे Anchor List अच्छी आए या खराब आए। और बाकी देखिए दोस्तों, आप अपना डिसीजन, अपनी रिस्क, अपना एनालिसिस लगा के बनाएं। फिर दोस्तों लॉन्ग टर्म के हिसाब से पॉजिटिव्स नेगेटिव्स देख लेते हैं। पॉजिटिव्स के अंदर सोलर पैनल मैन्युफैक्चर करने के अंदर लीडिंग कंपनी है, 12 गीगावाट की कैपेसिटी है, बाद में 18 गीगावाट हो जाएगी क्योंकि फ्रेश इशू के पैसे से नई मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी लगाने वाले हैं उड़ीसा के अंदर। तो अभी भी इंस्टॉल्ड कैपेसिटी के हिसाब से, रेवेन्यू के हिसाब से सबसे बड़ी कंपनी है अपने सेक्टर के अंदर। आने वाले टाइम में इसका रेवेन्यू और ज़्यादा बढ़ेगा, प्रॉफिट मार्जिन्स भी बढ़ेंगे क्योंकि सोलर सेल भी ये खुद मैन्युफैक्चर करेगी, बाहर से इंपोर्ट नहीं करेगी। बाकी फाइनेंशियली स्ट्रांग है, फंडामेंटली स्ट्रांग है और R O E, R O C वगैरह बढ़िया है, वैल्यूएशंस रीजनेबल है, तो मतलब सारी चीज़ें अच्छी नज़र आ रही है। वैसे देखा जाए विशेष तो कुछ नेगेटिव्स नहीं है, बट कुछ और रिस्क फैक्टर थोड़े बहुत बता देता हूँ। तो पहली चीज़ तो है कि सोलर सेल खुद मैन्युफैक्चर नहीं करती है, बाहर से मंगवाती है, तो उसके अंदर क्या है कि थोड़ा मार्जिन पर भी इफेक्ट पड़ता है। बाकी क्या है कि अभी ये भी सोलर सेल भी खुद मैन्युफैक्चर करने वाली है, धीरे धीरे उसकी भी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी लगेगी 2025, फिर 2027, 2028, मतलब अलग अलग मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी लगाने वाली है, तो उसकी भी टेंशन वाली बात नहीं है। फिर दूसरा, एक्सपोर्ट ज़्यादा करती है, मतलब दूसरे देशों पर ज़्यादा डिपेंडेंसी है, बट ये भी बुरी बात नहीं है क्योंकि अब इंडिया को धीरे धीरे एक्सपोर्ट भी बढ़ाना है, एक्सपोर्ट बढ़ेगा तब बाहर से पैसा आएगा, तो ये धीरे धीरे करके अब इंडिया फोकस कर रही है एक्सपोर्ट पर ज़्यादा, ये भी अच्छी बात है। बट ये कि डिपेंडेंसी ज़्यादा रहती है तो थोड़ा बहुत रिस्क रहता है, मतलब अदर कंट्रीज़ के अंदर क्या है कि कोई किसी और कंट्री को भी ऑर्डर दे दे, कभी कभार ऐसा भी होता है, तो एकदम से काम जो है रुक जाता है। फिर क्या है कि एक कस्टमर पर डिपेंडेंसी ज़्यादा है, बीस परसेंट से ऊपर का जो रेवेन्यू है वो एक कस्टमर से ही आता है, तो वो भी थोड़ा सा नेगेटिव है। बाकी ओवरऑल देखें तो कोई विशेष नेगेटिव नहीं है, अच्छी कंपनी नज़र आ रही है, मजबूत कंपनी है, डिमांडिंग कंपनी है और अपने सेक्टर के अंदर लीडिंग है। लिस्टिंग गेंस के हिसाब से भी और लॉन्ग टर्म के हिसाब से भी बहुत अच्छी कंपनी नज़र आ रही है। मैं personally long term listing gains दोनों के हिसाब से ही अप्लाई कर रहा हूँ। नहीं मिलता है IPO तो मैं लिस्टिंग के बाद भी खरीदने की कोशिश करूंगा और मुझे लगता है इस IPO को सब्सक्रिप्शन ज़्यादा ही मिलेगा और मिलना थोड़ा मुश्किल ही है। आप लोग क्या करेंगे कि इस IPO में अप्लाई करेंगे नहीं करेंगे, मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा। ये थे सारे आज के अपडेट्स और ये वीडियो देखने के बाद आपकी सारी जानकारी क्लियर हुई है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो के अंदर। Telegram, Instagram, फ्री में डीमेट अकाउंट, सबकी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है।